Hi, welcome back to Vijay Adarsh classes. जीवन की सबसे बड़ी खुशी उस काम को करने में है जिसे लोग कहते हैं कि तुम नहीं कर सकते हो। बचपन की यादें याद करो, जब कोई कहता था ना, जब तुम्हारा दोस्त कहता था तेरे बस की नहीं है, और तुम उसको करके दिखाते थे, कितनी खुशी होती थी। डियर, यही जज्बा आज भी पैदा रखो। मुझे पता है मुश्किल से मुश्किल चीज भी आप कर सकते हो, बस शर्त यह है कि उसको चैलेंज के तौर पे लो। मैं हूं Vijay Adarsh और आप देख रहे हैं StayLearning. लास्ट क्लास में मैं बात कर रहा था आपसे कि किस तरीके से change in profit sharing ratio में चीजों की कैलकुलेशन होती है। वहां पे मैं बात कर रहा था आपसे new profit sharing ratio, sacrificing ratio और gaining ratio. New profit sharing ratio की डिस्कशन इतनी नहीं की, but sacrificing and gaining ratio का पूरा फंडा समझा। आज वाली क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे। इस टॉपिक का नाम है ट्रीटमेंट ऑफ Goodwill, कि change in profit sharing ratio में Goodwill की ट्रीटमेंट हम कैसे करते हैं। जैसे मान लो ये रामलाल है, मुरारी लाल है और विजय लाल है, ये बहुत साल से अपना बिजनेस कर रहे हैं। अब बिजनेस कर रहे हैं और मान लो इस बिजनेस में एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलते हैं कि इन्होंने कुछ पैसे कमाए, मान के चलते हैं कि इन्होंने 6000 पे कमाया। अब ये जो 6000 पे, आ, कम, 6000 नहीं लेते हैं, यहाँ पे 60,000 पे ले लेते हैं। चलो 60,000 रुपीज इन्होंने मिलके कमाया एक पर्टिकुलर टाइम पे। अब ये जो 60,000 पे कमाया, अगर मैं बोलता हूं कि पहले ये इक्वली बांटते थे, इक्वली का मतलब होता है one is to one is to one. इसका मतलब ये है कि ये जो 60,000 कमाया इन्होंने, इसको तीन लोगों ने आपस में ले लिया, मतलब तीन लोग बोले तो ये तीन भाई जो थे इन्होंने आपस में बांट लिया और रेशियो थी one is to one is to one. तो पहले भाई का जो हिस्सा आया वो 60,000 इंटू इसका शेयर कितना है 1 और टोटल है 3, तो आप देखोगे तो यहाँ पे 20,000 आएगा। ऐसे ही यहाँ पे 60,000 जो हमारा ये है और इसका हिस्सा है 1, कितने में से 3 में से ये आएगा 20,000। और ऐसे ही यहाँ पे बोले जो प्रॉफिट है 60,000, इसका हिस्सा है 1 बाई 3, ये आ जाएगा आपके पास 20,000। कहने का मतलब ये है कि सबको बीस-बीस हजार पे मिलते हैं। ये लो जी 20,000 इसको, 20,000 इसको और 20,000 इसको। अब अगर मैं आपसे बात करूं कि मान लो अभी भी ये 60,000 कमाते हैं, लेकिन विजयलाल कहता है, ये जो विजयलाल है कहता है यार अब मैं ना जिंदगी जीना चाहता हूं अपनी, है ना, कहते हैं ना कि जिंदगी जीनी है अब मुझे, तो मैं अपने मन का काम करूंगा, अब ऑफिस इतने लंबे टाइम नहीं आऊंगा, मेरे पैसा कम कर दो, मेरा पैसा आधा कर दो, जो मैं यहाँ पे पैसा कमाता हूं वो बेशक आधा कर दो, 20 साल से हम मिलके काम कर रहे हैं लेकिन अब मुझे थोड़ी सी आराम चाहिए। तो कहा गया कि ठीक है, रेशियो इनकी बदल दी गई और अब जो नई ratio three ratio two ratio one है। अब ये जो साठ हजार पे कमाते हैं वो three ratio two ratio one में बांटना चाहते हैं। इसका मतलब ये जो साठ हजार पे अब कमाया, अगर इस साठ हजार को three ratio two ratio one में बांटा, ध्यान से देखना, three ratio two ratio one में, तो पहले भाई को कितना मिलेगा वो देखो, ध्यान से देखना, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं। कहते हैं ध्यान हटी और दुर्घटना घटी। तो ये जो सिक्सटी थाउजेंड है इसमें इसका शेयर है थ्री और टोटल है यहाँ पे सिक्स, तो ये थर्टी थाउजेंड आएगा। ऐसे यहाँ पे सिक्सटी थाउजेंड, ये इसका शेयर है टू डिवाइड सिक्स, तो भाई ये ट्वेंटी थाउजेंड आएगा। और इसका है यहाँ पे सिक्सटी थाउजेंड इंटू इसका शेयर है वन, टोटल है सिक्स, ये आएगा टेन थाउजेंड। अब वो पैसा जो साठ हजार है वो थ्री टू वन में बटेगा। कहने का मतलब ये है कि ये यहाँ पे तीस हजार पे इसको मिलेगा, बीस हजार पे इसको मिलेगा और दस हजार पे इसको मिलेगा। आपने एक चीज़ गौर की, यहाँ पे क्या गौर किया आपने कि बीस हजार पे इसका प्रॉफिट था, अब वो घट के दस हजार पे हो गया, मतलब इसने दस हजार पे सेक्रीफाइस कर दिया। और क्योंकि ये कह रहा है कि अब मैं अपनी ज़िंदगी जीना चाहता हूँ, बेशक मेरा पैसा कम कर दो, मैं कम टाइम के लिए ऑफिस आऊँगा। इसका मतलब ये है कि ये जो दस हज़ार पे है, ये अगर मान लो ये हर साल अगले आने वाले टाइम तक, अ, साठ साठ हज़ार पे कमाएंगे, तो ये आने वाले टाइम पे हर बार आधा अपना पैसा लूज करेगा। और ध्यान से सुनो, मुरारी लाल को कुछ भी फर्क नहीं पड़ा, लेकिन रामलाल को दस हज़ार रुपये का फायदा हो गया। देख रहे हो, इसका फायदा हो गया जबकि इसका नुकसान हो गया दस हज़ार रुपये। इसका मतलब ये है कि रामलाल कहता है भाई अभी तो मैं जवान हूँ, कोई बात नहीं, एक्स्ट्रा काम करूंगा। इसका मतलब ये है कि विजय लाल का दस हजार रुपये के बराबर शेयर, जो शेयर है उसका खरीद लिया किसने, ये हमारे रामलाल भाई साहब ने। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात निकल के आती है कि बरसों से इन तीनों ने मिलकर बिजनेस किया है, तीनों ने मिलकर इसकी Goodwill खड़ी की है, और आज जब ये पैसा कमा रहे हैं तो अब ये विजयलाल कहता है कि भाई ऐसा है, मैं अब कम काम करना चाहता हूं। तो ये जो दस हजार रुपये अपना फॉरगो कर रहा है, बदले में इसको क्या मिले, तो बदले में रामलाल को कुछ लाके देना पड़ेगा। वो क्या है अभी मैं डिस्कस कर रहा हूं। तो यहां पे है means purchase of share of profit from Vijaylal. ये विजयलाल से ये, आ, एक तरीके से प्रॉफिट खरीद रहा है और इसके बदले में कुछ ला के देगा, should be compensated, मतलब कुछ ना कुछ वो ला के देगा। क्या ला के देगा, तो तरीका है जो कंपनसेशन है वो Goodwill के तौर पे ला के देगा। तो जो भी पूरे firm की, पॉइंट टू बी नोटेड यहां पे बात हो रही है, firm की जो Goodwill होगी उसको मल्टीप्लाई कर देंगे जो उसका फायदा हुआ है, किसका, जो एक तरीके से पार्टनर गेन कर रहा है उससे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आएगा this will be amount of compensation. इसी को बोलते हैं एक तरीके से ट्रीटमेंट ऑफ Goodwill. यहां पे जब पहले से फर्म में Goodwill हो, पहले से फर्म में Goodwill हो तो अभी उसकी बात करेंगे, लेकिन जब भी कोई पार्टनर इस तरीके से प्रॉफिट शेयरिंग ratio की चेंजिंग की बात करता है तो वहां पे पूरे फर्म की नए सिरे से Goodwill कैलकुलेट की जाती है और वो जो Goodwill है उसकी कैलकुलेशन होगी और उसकी ट्रीटमेंट में जनरल एंट्री होगी। एंट्री होती है gaining partner capital. Point to be noted, यहाँ कैपिटल भी आ सकता है और करंट भी आ सकता है, बट करंट कब आएगा उसके बारे में बाद में बताऊंगा। एंट्री होगी gaining partner capital account debit to sacrificing partner capital account. ये गेनिंग में गेनिंग के हिसाब से कैलकुलेशन होगी, जो सेक्रीफाइस कर रहा है उसमें सेक्रीफाइसिंग के हिसाब से होगी। याद करो फंडामेंटल के चैप्टर में मैंने आपको सिखाया था कि अगर कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएटिंग होगा, फ्लक्चुएटिंग होगा तो कैपिटल लिखोगे, लेकिन कैपिटल अकाउंट अगर फिक्स्ड होगा, यहां पे बोला है हमने फिक्स होगा, तो ये जो कैपिटल यहां वर्ड लिखा है उसकी जगह हम करंट लिखेंगे। मतलब फिक्स होगा तो करंट आएगा, फ्लक्चुएटिंग होगा तो कैपिटल आएगा, बस इतनी सी बात है। और ये समझो कि अगर पहले से फर्म में Goodwill दे रखी हो तो उसकी एंट्री होगी old partner capital account debit to goodwill account. Goodwill को हम राइट ऑफ कर देते हैं, उसको फर्म से निकाल देते हैं। पहले क्या होता था, फर्म की Goodwill को बैलेंस शीट में दिखाया जाता था। 2004 में एक अमेंडमेंट आई और उन्होंने बोला कि अब Goodwill को फर्म में नहीं दिखाना, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग लूप्स निकाल के फायदा उठा रहे थे उसका। तो आईसीएआई ने बोला कि भैया आप बंद कर दो, अब Goodwill को फर्म में नहीं दिखाना, बैलेंस शीट में नहीं दिखाना। बाय चांस कोई Goodwill दिखा रहा है तो उसको आप राइट ऑफ करेंगे। तो old partner capital account debit to goodwill. तो ध्यान रखो नई Goodwill की एंट्री होती है gaining partner capital account debit to sacrificing partner, और अगर पुरानी Goodwill पहले से फर्म में हो तो एंट्री होती है old partner capital account debit to goodwill account. आओ जरा इसको प्रैक्टिकल करके देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है, कहता है आशा, निशा और दिशा, ये तीन पार्टनर है, three is to two ratio one, इसका एक तरीके से शेयर है। कहता है with effect from first April 2021 they agree to share profit equally. अब कहता है ये प्रॉफिट इक्वली बांटेंगे, three to one, A and D, ये ए एंड डी है। चलो जी, अब एक तरीके से इनका, अ, शेयर दे रखा है तो लिखेंगे old share of A and D, ये है three ratio two ratio one. अब भाई न्यू शेयर क्या दे रखा है, one ratio one ratio one, ये दे रखा है। अच्छा, इस पूरे क्वेश्चन में कहता है goodwill of the firm valued 18,000। ये जो Goodwill है वो 18,000 नई Goodwill है। मैं अब एक यहां पे एक लाइन और जोड़ देता हूं, पुरानी Goodwill, वैसे क्वेश्चन में नहीं लिखा हुआ, फिर बोल दूं क्वेश्चन में नहीं लिखा, लेकिन मैं अपनी तरफ से जोड़ रहा हूं कि पहले से फर्म में 6,000 की Goodwill है, मतलब नई Goodwill फर्म की 18,000 है और पहले से 6,000 है, ऐसा मैं अपनी तरफ से जोड़ रहा हूं। पहले यहां पे सेक्रीफाइसिंग ratio निकालेंगे, सेक्रीफाइसिंग ratio का फॉर्मूला होता है old share minus new share, और इसमें ए का शेयर निकालोगे तो three by six minus one by three, तो थ्री टू जाए मतलब ये सिक्स आ जाएगा। और यहाँ पे एक तरीके से जब आप कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा थ्री और ये आएगा टू, मतलब वन बाई सिक्स, ये सेक्रीफाइस कर रहा है। ऐसे ही यहाँ पे एन का निकालोगे तो two by six minus one by three, तो two minus two by six, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ा, इसका कुछ नहीं होने वाला। लेकिन डी की अगर बात करें तो इसका शेयर पुराना है वन बाई सिक्स, नया है one by three, one minus यहाँ पे टू बाई सिक्स मतलब माइनस वन बाई सिक्स, ये गेन कर रहा है। Goodwill of new firm दे रखा है आपको क्वेश्चन में, तो Goodwill ऑफ न्यू firm ये क्वेश्चन में अठारह हजार दे रखा है। आप क्या करोगे, ए यहाँ पे सेक कर रहा है मतलब कैलकुलेशन कर रहे हो, तो ए का शेयर यहाँ पे Goodwill का कितना बनेगा, ए का शेयर बनेगा यहाँ पे अठारह हजार इंटू वन बाई सिक्स, मतलब थ्री थाउजेंड रुपीज ए को Goodwill के मिलेंगे। और डी ये पैसा लेके आएगा क्योंकि ये गेन कर रहा है, जो पार्टनर गेन करता है वो लेके आता है, तो वन बाई सिक्स मतलब थ्री थाउजेंड। ये वन बाई सिक्स कहाँ से आया, तो ये जो गेन आया वो एंट्री अभी अभी बताई, gaining partner capital account debit to sacrificing partner capital account. तो गेन कौन कर रहा है यहाँ पे, जो लास्ट वाला पार्टनर है ये डी, तो D to A gaining partner capital account debit मतलब D's capital account debit to A capital account, और एंट्री होगी यहाँ पे थ्री थाउजेंड। जो पार्टनर गेन करेगा उसको ऊपर लिखना है, जो सेक्रीफाइस करेगा नीचे, एंट्री होगी for treatment of Goodwill, for treatment of Goodwill. अच्छा, मैंने बोला अपनी तरफ से कि मान लो पहले से firm में Goodwill हो और Goodwill का अमाउंट दे रखा हो छः हज़ार, छः हज़ार पे firm की Goodwill हो तो उसकी एंट्री होगी। जब भी कभी पहले से firm की Goodwill होगी तो Goodwill, ऑल Goodwill मान लो छः हज़ार है, इसको राइट ऑफ करते हैं, एंट्री होती है ओल्ड पार्टनर, तो ए एन डी, ये तीन पार्टनर हैं, देखो ना ये लिखा हुआ है ए एन डी, और ratio इनका three ratio two ratio one, तो ये लिखेंगे एस कैपिटल अकाउंट, बोला नहीं है क्वेश्चन में, अपनी तरफ से मैंने ऐड किया है, capital account debit Capital account debit to to goodwill account. कितना अमाउंट जी? तो मैंने अपनी तरफ से 6000 माना है और इसको three ratio two ratio one में बांटोगे, बांट लेना, ये 3000 आएगा, ये 2000 आएगा, ये 1000 आएगा। इसको बोलते हैं हम लोग गेनिंग पार्टनर, वो इसको बोलते हैं हम लोग ओल्ड Goodwill रिटर्न ऑफ। तो ट्रीटमेंट ऑफ Goodwill आपको समझ में आ गया कि जब भी कभी change in profit sharing ratio होता है उस केस में आपको Goodwill की ट्रीटमेंट करनी होती है। उस Goodwill का जो एंट्री होता है वो होता है gaining partner capital account debit to sacrificing partner capital account. लेकिन कोई पहले से Goodwill होती है तो उसको क्या करते हैं, all partner capital to goodwill करके एंट्री करते हैं और ऑल रेशियो में बांटते हैं। ध्यान रखना ऑल रेशियो में ये जो बांटते हैं वो गेन टू और सेक में बांटते हैं। तो ये एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पे करके बताया है आपको। ये जो दो क्वेश्चन है इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, 5 नंबर और 6 नंबर और 7 नंबर। इसमें Goodwill, पिछले चैप्टर में मैंने Goodwill निकालना सिखाया है तो इसको आपको करना है। और ये जो 7 नंबर क्वेश्चन है इसमें भी आपको Goodwill निकाल के इसकी एंट्री करनी है। नीचे मुझे कमेंट में इसका आंसर बताओगे, फिर मैं बताऊंगा कि ये आंसर ठीक है आपका या नहीं। मुझे नीचे डियर कमेंट करके बताओ क्लासेस कैसी लग रही है आपको। पीछे मैं क्लासेस नहीं दे पाया, रियली इसके लिए सो सॉरी। एक्चुअली शेड्यूल बहुत बिजी होने की वजह से, अ, काफ़ी ज़्यादा एक कह सकते हो कि शेड्यूल टाइट रहा, बट, अ, मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं पढ़ाऊंगा ज़रूर, रेगुलर पढ़ाऊंगा। हाँ, बीच में गैप हो गया, मैं उसकी सेटिंग कर रहा हूँ कि मैं आपके लिए लेक्चर किस समय रिकॉर्ड करूँ कि ये लेक्चर आपको टाइम पे मिल जाए, है ना। और, अ, मेरी पूरी कोशिश है कि आने वाले टाइम में आपको जो हमने शेड्यूल बनाया था उसके अकॉर्डिंग आपको रेगुलर क्लासेस मिले। आपका डियर ये एक तरीके से आप में से बहुत सारे बच्चे जब कमेंट करते हैं तो मुझे एग्जैक्टली पता चलता है कि आप क्या पूछ रहे हो, समझ में आता है। आप जब लाइक करते हो तो देखो मुझको क्या फ़र्क पड़ना है डियर, मैं फिर कह रहा हूँ यहाँ पे YouTube मेरा स्पेशल पर्पस कभी नहीं रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो कि हमारे पास अपनी वेबसाइट, मोबाइल एप्लीकेशन, इन्हीं से फुर्सत नहीं है तो ये कहाँ से देखें। बट फिर भी आप में से बहुत सारे बच्चों की हेल्प करने के पर्पज़ से ये मैंने वापस से वीडियोस, अ, का सीरीज चालू किया और टाइम जाता है, आप समझते हो। बट लाइक करने से एक चीज़ मुझे समझ में आता है कि आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो इंगेज हैं, मतलब कितने बच्चे ऐसे हैं जो सच में पढ़ रहे हैं, इससे मुझे ये पता चलता है। तो अगर सच में आपको मज़ा आता है तो लाइक ज़रूर कर देना, नीचे कमेंट ज़रूर करके बताओ कि क्लासेस कैसी लग रही हैं, दोस्तों को शेयर करो। और मैंने आपको ये जो दो क्वेश्चन बताए हैं, ये दो क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से करके बताना है। और हाँ, रजिस्टर आपने अच्छे से बनाया होगा, ये दोनों क्वेश्चन आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लो, अभी उसमें, आ, कुछ चीज़ें हम काम कर रहे हैं, बट अभी बहुत जल्दी एमसीक्यू सीरीज चालू करेंगे हम लोग, तो उसमें भी आपको बहुत मज़ा आएगा। चलो मिलेंगे हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए all the best, take care, जय हिंद, जय भारत।